बिहार में?
हमारे राज्य में तो खैर मतदाता कम है, नेता ज़्यादा हैं, सब नेता ही हैं। आप डिटेल्स बता देंगे पूरे देश की राजनीति, आप जिससे उम्मीद नहीं किए होगे कि ये क्या जान क्या जानता होगा, वो संभव है आपको कि सब कुछ बता दे।
हम्म।
वहाँ एक कॉमन बातचीत का टॉपिक राजनीति है बिहार में।
हम्म।
तो चाय के दुकान पे पुरुषों में ज़्यादातर। मैंने कभी नहीं सोचा था चुनाव लड़ने का।
नहीं?
थॉट था कि मैं आगे बढ़ूंगा, पर एक गिरफ्तारी हुई और उसमें पुलिस की पिटाई लगी तो मेरा थॉट निकल गया।
हाँ। एक वोट डालना एक आम नागरिक के लिए एक ड्यूटी, एक राइट, सब कुछ बन जाता है और चाहे वो अनपढ़ भी हो, वो समझता है इसको।
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब मतदाता का मूल्यांकन आप ऐसे नहीं कर सकते, हर मतदाता सब समझता है।
हम्म। और आपके राज्य में तो खासकर बिहार में
हमारे राज्य में तो खैर मतदाता कम है, नेता ज़्यादा हैं, सब नेता ही हैं।
<laughs> आपने एक बार कहा कि पान की दुकान में भी वो डिटेल्स बता देंगे।
आप डिटेल्स बता देंगे पूरे देश की राजनीति, आप जिससे उम्मीद नहीं किए होगे कि ये क्या जान क्या जानता होगा, वो संभव है आपको कि सब कुछ बता दे।
हम्म। हम्म।
और हिस्ट नॉट प्रेजेंट का हिस्ट्री भी कि जयप्रकाश नारायण के आंदोलन में क्या हुआ था, इमरजेंसी के टाइम क्या हुआ था, जब पहली संविधान सभा बनी तो क्या हुआ था, क्योंकि वहाँ एक कॉमन बातचीत का टॉपिक राजनीति है बिहार में।
<laughs> हम्म। <laughs> हम्म।
तो चाय के दुकान पे पुरुषों में ज़्यादातर, महिलाओं में कम है।
आप भी ऐसे जागरूक थे जब आप गांव में रहते थे?
हाँ, वो हमारे बातचीत का एक एक मुद्दा तो होता ही है, ये कौन चुनाव लड़ता हो।
अरे आप तो ABVP में थे ना? नहीं, हाँ, ABVP ना?
हाँ हाँ, विद्यार्थी परिषद में था, विद्यार्थी परिषद में।
हाँ, विद्यार्थी परिषद में, हाँ।
तो ये चुनाव लड़ता, हऊ चुनाव लड़ता, तो उस पर ही हम लोग बातें करते थे।
हाँ। हवाई pulao also at that time, है ना? कि हाँ हम चुनाव लड़ेंगे, हम नहीं नहीं नहीं।
नहीं, मैंने कभी नहीं सोचा था चुनाव लड़ने का, नहीं मुझे आ,
एक नेचुरल प्रोग्रेशन ना ABVP से।
वो थॉट था कि मैं आगे बढ़ूंगा, पर एक गिरफ्तारी हुई और उसमें पुलिस की पिटाई लगी तो मेरा थॉट निकल गया।
हाँ।
और उसी जीवन के उसी समय में मैं नाटकों की तरफ नाटक देखने लगा था, और देखते देखते मुझे ना मुझे रंगमंच ज़्यादा खींचने लगा।
हम्म। अच्छा।
यार ये एक ऐसा मीडियम है जो मैं रो रुला देता है आपको, आपको आपके सेंसेज को छू जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक्टिंग क्यों अच्छी लगती है? क्योंकि हम आहिस्ता से बिना कुछ किए कानों के माध्यम से, आपकी आंखों के माध्यम से, अपने किरदारों के द्वारा आपके दिल तक उतर आते हैं, क्योंकि हम आपके सेंसेज को छूते हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन आप पंडित परिवार के, आपके पिताजी ने कुछ कहा नहीं कि?
नहीं नहीं, कभी नहीं कहा। बाबूजी कोई प्रतिरोध नहीं था उनका, बोला जाओ। उन्होंने पूछा रोजी रोटी तुम्हारी चल जाएगी? तो मैं बोला हाँ, टीचर बन, एनएसडी आने के लिए, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। तो मैं बोला मैं टीचर बन जाऊंगा, कहीं सरकारी जॉब लग जाए, नौकरी मिल जाएगी। तो
क्योंकि मैंने प्रकाश झा जी का इंटरव्यू किया, मनोज बाजपेयी का, वो दोनों कह रहे थे कि ज़्यादातर जो इस इलाके से जो एक्टर बनते हैं, चंपारण एरिया बिहार के, वो सब घर में ये कह के आते हैं कि यूपीएससी की पढ़ाई करने के लिए हम दिल्ली जा रहे हैं, और वहाँ से फिर बम्बई पहुंच जाते हैं, लेकिन वो एक ज़रिया होता है माँ बाप को ये बताने का कि
हाँ हाँ, मेरी जर्नी में जब मैं अखबार में पढ़ा कि मनोज भैया बेतिया से हैं और वो बेतिया का एक लड़का बिलवा से बॉलीवुड गया था, तो मुझे मेरे को उनकी जर्नी ने वो प्रेरणा दिया कि ये रास्ता मुश्किल नहीं है, एक आदमी गया है, मेरे से पहले एक व्यक्ति इस मार्ग पे गया है, तो ये असंभव तो बिल्कुल नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
ये तो साबित हो चुका है कि माउंट एवरेस्ट पे कोई तो चढ़ा है, यानी दूसरा भी कोई चढ़ सकता है।
<laughs> हम्म।
तो ये हौसला मेरे भीतर मनोज भैया की वजह से आया।
Click here to watch the full episode.